आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार शारुक खान को बॉलिवुट का किंग कहा जाता है ये एक ऐसा नाम है जो पूरी दुनिया के दिलों पर राज करता है बॉलिवुट के किंग खान यानि शारुक खान आज अपना 57 जंदिन मना रहे हैं उनके साथ साथ देश विदेश में फैले उनके फैंस भी उनके जंदिन के जश्न को दोगुना करने का हर संभव कोशिश करते हैं शारुक खान ने भी अपने फैंस को निराश नहीं किया, वो अपने बंगले से बाहर आए, अपना सिगनेचर मूव दिखाया और हाथ हिला कर फैंस का शुक्री आदा किया उनके साथ उनके नौ साल के बेटे अबराहम भी थे, बालकनी से उन्होंने फैंस के साथ सेलफी भी ली, इस दौरान मननत के बाहर फैंस की दीवानगी साफ नजर आई, कुछ-कुछ होता है, कल हो ना हो, बाजिगर, दिल तो पागल है, दिल वाले दुलहनिया ले जाएंगे और वीर्जारा जैसी फिल्मों में अपनी अदकारी का लोहा मनवा चुके शारुक खान के दुनिया भर में करोडो फैंस है, रुमैंस के बादशा कहे जाने वाले शारुक खान, सिधार्थ आनंद की अपकमिंग फिल्म पठान में नजर आएंगे, जून 1992 में फिल्म दिव बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई और शारुक खान ने फिर पीछे मुरकर नहीं देखा, उन्होंने एक के बाद एक सुपर हिट फिल्म में दी और दर्शकों को अपना दीवाना बना लिया, शारुक खान की पठान जब से अनाउंस हुई, तब से चर्चा में बनी अब फिल्म पठान का टीजर रिलीज हो गया है, टीजर में शारुक की किलर लुक्स और आक्शन दर्शकों को दीवाना बना रहे है, पठान की टीजर को खुछ शारुक खान ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से शेर किया है, वीडियो को शेर करते हुए आक्टर ने देखा अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, टीजर में वीएफेक्स और आक्शन का जबर्दस्त कॉंबनेशन देखने को मिल रहा है, ये फिल्म तीन भाशाओ, हिंदी, तमिल्द और तेलगु में रिलीस होने वाली है, इससे पहले फिल्म पठान के सेट से एक अन् स्वीर में आप देख सकते हैं कि शारुक खान और डीपिका पड़कोल एक बालकनी में खरे नजर आ रहे हैं, दोनों स्टार की ये अंसीन फोटो फिल्म पठान के सेट की है, सिधार्थ आनन के डिरेक्शन में बनी ये फिल्म 25 जन्वरी 2023 को सिनमा घरों में रिलीस होगी, शारुक खान के फैन्स उनके इस फिल्म का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं, शारुक खान फिल्म पठान के अलावा, डेरेक्टर एटली कुमार की फिल्म, जवान और डेरेक्टर राजकुमार हिरानी की फिल्म, डंकी में काम करते हुए दिखाई देंगे, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार